Hello everyone, a very warm welcome to the channel. Hope all of you are doing well. So so, इस न्यूज़ का काफ़ी समय से काफ़ी लोगों को इंतज़ार था। फाइनली आज आपका जो जितने टाइम का आपने ये वेट किया है, फाइनली आज उसका रिजल्ट आउट हो चुका है। ऑल राइट, आप सभी जानते हैं दैट लोअर पीसीएस की इंटरव्यूज़ लगे हुए थे, बट कोर्ट में जाके ये प्रोसेस स्टे हो चुका था। फाइनली आज उसकी हियरिंग हो चुकी है, वर्डिक्ट भी अनाउंस हो चुका है। तो लेट्स गो थ्रू कि एग्जैक्टली कोर्ट में हुआ क्या। ठीक है, जैसा आप सभी जानते हैं कि हम इसको गूगल मीट के थ्रू हम लाइव हियरिंग सुन सकते हैं, तो लिंक प्रोवाइडेड था वेबसाइट पे, आप लोग जा करके इसको देख सकते थे। कई सारे एस्पिरेंट्स ने इनफैक्ट इसको लाइव वॉच किया है। ठीक है, तो देखिए हुआ क्या था। तो सबसे पहले तो बात यह है कि सिक्स सीट्स थी पीडब्ल्यूडी, यानी पर्सन्स विद डिसेबिलिटी की सिक्स सीट्स कमीशन ने रिवर्ट बैक कर दी थी to the government. All right, so इसको इन्होंने चैलेंज किया था एंड उसके बेसिस पे कोर्ट ने फाइनली ये अनाउंस किया है कि जो ये रिवर्सल ऑफ द सीट्स था, यानी जो छः सीट्स वापस गई थी पीडब्ल्यूडी वाली, वो हाईली इलीगल एंड आर्बिट्री थी और इससे क्या था कि नुकसान हो रहा था पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को। और 2016 में जो आपका एक्ट पास हुआ था for the persons with disability, तो उसमें ये it was highly you can say that contentious against that act. ठीक है, तो इस वजह से कोर्ट ने ये जो रिवर्सल ऑफ द सीट्स था इसको हाईली इलीगल मानते हुए ये जो ऑर्डर था जिसमें सीट्स रिवर्स्ड हुई हैं उसको क्वॉश कर दिया, यानी उसको पूरी तरह से निस्तारित कर दिया गया। ठीक है, और साथ ही साथ कोर्ट ने ये भी बोला कि जो हमारे स्टेट गवर्नमेंट ने ये बोला था कि जो ये छः सीट्स हैं वो आने वाले रिक्रूटमेंट में शामिल कर दी जाएंगी, तो उसको भी कोर्ट ने सही नहीं ठहराया और इसको भी क्वॉश कर दिया गया। ठीक है, तो आप समझ चुके होंगे कि क्या क्वॉश हुआ है। तो जो रिवर्सल ऑफ द सीट्स था वो क्वॉश हो गया। अब कोर्ट ने क्या सॉल्यूशन दिया? कोर्ट ने ये सॉल्यूशन दिया कि जो गवर्नमेंट है वो ये जो सीट्स उन्होंने कही हैं कि ठीक है ये सिक्स सीट्स हम लोग नेक्स्ट रिक्रूटमेंट साइकिल में ऐड कर देंगे, ऐसा नहीं होगा। जो ये सिक्स सीट्स थी इसी रिक्रूटमेंट में ऐड करी जाएंगी। ठीक है, और कोर्ट ने ये कमीशन को ये आदेश दिया है कि पंद्रह दिन के अंदर आप जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटी थे उनका रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे। ठीक है, यानी उनका जो मेंस का रिजल्ट है, अभी पहले क्या था कि अभी जो थी, क्योंकि सीट्स टोटल पहले एट सीट्स थी, ठीक है, आठ सीट्स थी, उसमें से छः कमीशन ने वापस कर दी, तो बची दो सीट्स। अब दो सीट्स के बेसिस पर ही कमीशन ने रिजल्ट डिक्लेयर करा था, तो उसमें कई सारे ऐसे कैंडिडेट्स थे जिनका सिलेक्शन हुआ था लेकिन वो जनरल कैटेगरी के अंडर कंसिडर करे जा रहे थे। अब जो सीट्स थी, छः सीट्स जो वापस गई थी वो अब वो लौटा दी जाएंगी, तो टोटल एट सीट्स हो जाएंगी फिर से पीपल विद डिसेबिलिटी के लिए। अब इससे क्या होगा, दो चीज़ें हो सकती हैं। एक तो ये होगा कि ऑलरेडी जो कैंडिडेट सिलेक्टेड थे जो कि जनरल कैटेगरी के अंडर कंसिडर करे जाते हैं वो वापस फिर से अपना जो है पीडब्ल्यूडी के अंदर उनका रिजर्वेशन क्लेम कर सकते हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ और ऐसे कैंडिडेट्स जिनका प्रीलिम्स के बाद जो मेंस में स्कोर उतना नहीं रहा था, मतलब पहले they were not qualified, now this is just a possibility, ठीक है, this may happen और may not happen, I am just assuming that this could happen, ठीक है, कि पहले जो कट ऑफ थी उसके बेसिस पे जो सिलेक्ट नहीं हो पा रहे थे, अब क्योंकि सीट्स बढ़ गई तो maybe the person with disability उनमें से कुछ और कैंडिडेट्स का इसमें सिलेक्शन हो जाए, they also get the chance of appearing in the interview, ठीक है। But this is highly speculative, it might happen और इट माइट नॉट हैपन, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि जो पीपल ऑलरेडी इन है, जो जनरल कैटेगरी में आ रहे थे, अब उन्हीं को वापस पीडब्ल्यूडी के अंडर कंसिडर किया जाए और कोई भी इंक्लूजन ना हो। इतना तो आप मान के चलिए कि एक्सक्लूजन नहीं होगा, but inclusion may और may not happen, all right. तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। सबसे पहली बात क्या क्लियर हो गई कि कोर्ट ने ये बोला कि जो आपने सीट्स वापस भेजी हैं वो आपने गलत किया, तो सीट्स जो हैं अभी भी 8 रहेंगी पीडब्ल्यूडी वालों के लिए। दूसरा क्या बोला कोर्ट ने कि आप जो है रिजल्ट रिवाइज करिए पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स का विद इन 15 डेज, ठीक है, यानी आज से 15 दिन के अंदर कमीशन को रिजल्ट डिक्लेयर करना है। और साथ ही साथ जो स्टे लगा हुआ था interview प्रोसेस में वो भी कोर्ट ने हटा दिया है, ठीक है। तो जितने भी एस्पिरेंट्स वेट कर रहे थे लोअर interview, lower PCS के interview का, आपके लिए बहुत अच्छी खबर है, बिकॉज अब आप लोगों के interview बहुत जल्द स्टार्ट होने वाले हैं। ओके, 15 डेज़ के अंदर इनका जो रिजल्ट है वो रिवीजन होकर के आएगा और उसके 15 और डेज़ मान लीजिए, because, uh, of the form filling and other formalities जो होती हैं। तो मेरा ये अनुमान है कि मोस्ट प्रोबेबली जनवरी में आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं दैट आपके इंटरव्यूज़ हो जाएंगे कंडक्ट। एंड जैसे ही आपके इंटरव्यूज़ कंडक्ट होते हैं within a week you will get the final result. Okay, तो जितने टाइम से आप लोग वेट कर रहे थे, बहुत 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 बधाई हो आप सभी को कि फाइनली जो आपका इत-, इतने टाइम का इंतजार था वो फाइनली अब जो है ख़त्म हो चुका है। Okay, so I hope that, uh, आपको समझ आया होगा। एंड, uh, इसी तरीके से stay tuned to the channel. बाकी कोई भी न्यूज़ होती है, अपडेट होती है, I will share it with all of you. So all the very best to all the candidates जिनका interview है। अभी से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, अगर थोड़ा ढीले हो चुके हैं वापस आ जाओ जोन में, ठीक है। So it's just on your head now, ठीक है। All the very best to everybody and, uh, always remember that whatever exam you are preparing for, you can do it. That's it for today. We'll meet in the next video. Till then, bye bye and take care everyone.